हेलो दोस्तों, Let's play Barbie में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर अभी सुबह का टाइम है, इसलिए सब लोग सो रहे हैं। यहाँ पर पिंकी जोर जोर से खर्राटे मार रही होती है। मम्मा खर्राटे, मम्मा खर्राटे, नहीं सोना, मम्मा के पास नहीं सोना, पापा के पास सोना, पापा खर्राटे नहीं, <laughs> यहाँ पे सोना। और फिर यहाँ पर मुन्ना अपने पापा के पास सो जाता है। अरे बाप रे, ये क्या, ये तो वही भयानक वाली चुड़ैल है, यहाँ पर कैसे आ गई?
ओहो, मैं फिर से आ गई। मैंने कहा था मैं इनसे बदला लेने जरूर आऊंगी। जब तक मैं इनसे बदला नहीं ले लेती तब तक मैं इनका पीछा नहीं छोड़ने वाली हूँ। अरे देखो तो ये कैसे सो रही है खर्राटे मार के, इसी से मैं अपना बदला लूंगी। चलो जो इसके पेट में बच्चा है मैं उसे भूत बना देती हूँ। ओम ग्लीम ब्लीम ज्लीम छू।
और फिर यहाँ पर चुड़ैल अपनी काली शक्तियों से जादू कर देती है। अरे अरे मेरे पेट में कुछ हो रहा था क्या अभी? अरे ऐसा लगा मेरा पेट गुड़गुड़ हो रहा है, पता नहीं क्यों। <laughs> लगता है मैंने रात को कुछ ज़्यादा ही खा लिया था। <laughs> चलो कोई बात नहीं है, सब ठीक है। अरे तो सुबह भी हो गई है, चलो अच्छा हुआ मेरी आँख खुल गई, मैं जाके जल्दी से झाड़ू लगा लेती हूँ। यहाँ पर पिंकी को बिल्कुल ही पता नहीं चलता। अरे ये रहा झाड़ू। और फिर यहाँ पर पिंकी झाड़ू लगाने लगती है। अरे मैं सो रही थी, अचानक से मेरे पेट में अजीब सा कुछ होने लगा, पता नहीं क्या था, मैं क्या करूं, शायद ज़्यादा खाना खाने की वजह से ही पेट में गुड़गुड़ हो रहा हो। चलो झाड़ू आखिरकार मैंने लगा ही लिया। अरे आ आ अरे मेरा पेट, अरे बाप रे मेरे पेट में क्या हो रहा है? अरे बाप रे बहुत ही जोर से दर्द हो रहा है, क्या हो रहा है? अरे बाप रे आ। और फिर यहाँ पर पिंकी को अचानक से पेट में दर्द होने लगता है। आह मेरा बेबी, आह क्या हो गया? अरे बाप रे, अरे बाप रे मैं क्या करूं? मैं चलो सबको आवाज लगाती हूँ। भाभी सिद्धार्थ जी उठिए जल्दी से। अरे मेरा बेबी कुछ हो ना जाए। आ मुन्ना, सिद्धार्थ जी, भाभी उठिए जल्दी। आ यहाँ पर सब लोग गहरी नींद में सो रहे होते हैं। आह मेरे पेट में बहुत ही दर्द हो रहा है, कोई उठ भी नहीं रहा, मैं क्या करूं? यहाँ पर मुन्ना की आँख खुल जाती है। मामा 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 मामा।
अरे वाह, लगता है मेरी जादुई शक्तियों का असर होने लगा है इस औरत पर। अब इसका बेबी एकदम भूतिया पैदा होगा।
मामा क्या हुआ? मामा मामा क्या हुआ? मामा अरे मुन्ना आ, अरे पता नहीं कि मेरे पेट में बहुत ही दर्द हो रहा है। मुन्ना जाके जल्दी से अपने पापा को और भाभी को बुला के लेके आओ बेटा जल्दी से। हाँ हाँ बुलाना बुला जा रहा हूँ। पापा उठो, पापा जल्दी उठो, मामा मामा उठो उठो। हे बड़ी मम्मी, बड़ी मम्मी उठो उठो, बड़ी मम्मी उठ जाओ जल्दी उठो।
उठो।
अरे मुन्ना क्या हो गया बेटा, क्या हो गया, क्यों जगा रहे हो तुम?
अरे मम्मा उठ जाइए, देखिए मुन्ना आवाज लगा रहा है, उठिए। अरे क्या हुआ, मुन्ना आवाज लगा रहा है क्या? क्या हुआ मुन्ना? रुको मैं आती हूँ। चलो चलो मैं भी जाके जल्दी से देखती हूँ। अरे सिद्धार्थ क्या हो गया, मुन्ना उधर क्यों दौड़ते हुए गया है?
अरे भाभी मुझे नहीं पता, चलिए चलकर देखते हैं जल्दी से।
अरे हाँ हाँ सिद्धार्थ जल्दी चलो जल्दी चलो। अरे चलो चलते हैं जल्दी से। अरे तो पिंकी है।
पिंकी जी, अरे पिंकी जी क्या हो गया, आप जमीन पे क्यों गिरी हुई है बताइए?
आ, आ, सिद्धार्थ जी उठाइए मुझे, मुझे बहुत ही दर्द हो रहा है मेरे पेट में।
अरे हाँ हाँ पिंकी जी मैं उठाता हूँ, भाभी मेरी मदद कीजिए।
अरे हाँ सिद्धार्थ। अरे पिंकी तुम्हें क्या हो गया अचानक से सुबह सुबह? अरे भाभी मुझे नहीं पता, अचानक से मेरे पेट में दर्द होने लगा।
अरे पिंकी जी हिम्मत से काम लीजिए, सब ठीक होगा, ठीक है ना? चलिए चलिए जल्दी से चलिए, सब ठीक हो जाएगा।
और फिर यहाँ पर पिंकी को लटा देते हैं। आह सिद्धार्थ जी बहुत ही दर्द हो रहा है भाभी, मेरी मदद कीजिए।
अरे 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 पिंकी जी क्या हो गया आपको? अरे भाभी आखिर पिंकी जी को क्या हो रहा है बताइए कुछ, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, प्लीज मेरी मदद कीजिए थोड़ी सी।
आह,
अरे पिंकी जी मैं आपको अभी हॉस्पिटल लेके चलता हूँ, चलिए चलिए भाभी हम पिंकी जी को हॉस्पिटल लेके चलते हैं, लगता है पिंकी जी का डिलीवरी का टाइम हो गया है।
अरे नहीं सिद्धार्थ, अभी तो आठवां महीना चल रहा है, तुम भी ना कुछ भी बोल रहे हो। लेकिन मुझे समझ में ही नहीं आ रहा कि आखिर पिंकी को इतना पेन क्यों हो रहा है, क्या करे सिद्धार्थ?
अरे भाभी लगता है पिंकी जी को बहुत ही दर्द हो रहा है, मैं जाके अभी डॉक्टर जी को बुला के लेके आता हूँ, चेकअप कर लेंगे पिंकी जी का, ठीक है ना? बताइए।
आ, अब लोग बातें क्यों कर रहे हैं, जल्दी से डॉक्टर जी को बुलाइए। आ।
भाभी आप पिंकी जी का ख्याल रखना, ठीक है? मैं जा रहा हूँ।
अरे क्या हो रहा है? मामा मामा मामा, है छोटी मम्मी छोटी मम्मी।
चलो चलो मैं जाके जल्दी से डॉक्टर जी को बुला के लेके आता हूँ, मुझे बहुत ही डर लग रहा है।
और फिर यहाँ पर सिद्धार्थ चला जाता है। अरे सिद्धार्थ मैं पिंकी का ख्याल रखूंगी, तुम जल्दी से डॉक्टर जी को बुला के लेके आ जाना। मामा मामा छोटी मम्मी को क्या हुआ है बताइए ना प्लीज, मुझे बहुत ही चिंता हो रही है। अरे बच्चों इसमें डरने वाली कोई बात नहीं है, मुझे तो लगता है तुम्हारा छोटा भाई आने वाला है या फिर बहन। तुम लोग जाके बैठ जाओ, तुम लोगों को चिंता करने की जरूरत नहीं है, सब ठीक हो जाएगा। <laughs> क्या सच में? <laughs> ये ये मजा आएगा छोटा बेबी।
अरे मुझे बहुत ही चिंता हो रही है, सिद्धार्थ अभी क्यों नहीं बुला के लेके आया डॉक्टर जी को, कहाँ रह गया, इतना टाइम थोड़ी ना लगता है, ज्यादा दूर भी नहीं है।
यहाँ पर सिद्धार्थ डॉक्टर को बुला कर लेकर आ जाता है।
चलिए चलिए डॉक्टर जी जल्दी चलिए जल्दी चलिए।
अरे हाँ हाँ चल रही हूँ सिद्धार्थ, चल रही हूँ। बताओ तुम्हारी पत्नी कहाँ? अरे वहाँ पर है क्या, चलो मैं चेकअप कर लेती हूँ जल्दी से। अरे क्या हो गया, मैंने पिछले महीने ही तो चेकअप किया था पिंकी का, तब सब नॉर्मल था, अचानक से क्या हो गया है? अभी तो इसके डिलीवरी में एक महीना बाकी है, मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। जो मैं चेक करती हूँ। अरे ये क्या? अरे ये तो पिंकी का डिलीवरी का टाइम हो गया है, पर ये कैसे हो सकता है? अरे चलो कोई बात नहीं है, हमें जल्दी से पिंकी का डिलीवरी कराना पड़ेगा, हमारे पास ज्यादा टाइम नहीं है। अरे मुझे जल्दी से डिलीवरी करना पड़ेगा, नहीं तो बहुत ही बड़ा मसला हो जाएगा। पापा पापा।
अरे बेटा चिंता मत करो।
ठीक है डॉक्टर जी, मैं भी चादर लेके आती हूँ। अरे काजल जल्दी से चादर लेके आओ, हमारे पास ज्यादा टाइम नहीं है।
आह, आह, आह।
अरे पिंकी तुम हिम्मत से काम लो, सब ठीक होगा पिंकी, सब ठीक होगा, तुम चिंता मत करो, तुम्हारा बेबी सही सलामत दुनिया में आ जाएगा। डॉक्टर जी मेरी मदद कीजिए। अरे कोई बात नहीं, हिम्मत से काम लो। अरे डॉक्टर जी पता नहीं क्यों मुझे बहुत ही ज्यादा अजीब लग रहा है। <laughs> अरे काजल जल्दी करो जल्दी करो, जल्दी से पर्दा लगा दो, ठीक है ना, जल्दी करो। अरे हाँ ठीक है डॉक्टर जी, मैं अभी पर्दा लगा देती हूँ, आप चिंता मत कीजिए, मैंने लगा दिया है। और फिर यहाँ पर पिंकी का डिलीवरी होने लगता है। भाभी बचाइए मुझे। आ, आ, अरे पिंकी तुम हिम्मत से काम लो, सब ठीक होगा, ठीक है ना। अरे ये क्या, मम्मा ने पर्दा लगा दिया, मुझे भी देखना था। <laughs> आ बचाओ, आ आ भाभी। और फिर बेबी इस दुनिया में आ जाता है।
अरे अरे वाह,
अरे वाह अरे वाह।
अरे बाप रे, ये क्या चीज है? अरे ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता, मैं कहीं सपना तो नहीं देख रही हूँ। अरे नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है काजल। अरे क्या हुआ डॉक्टर नीचे, अब डर क्यों गई? अरे जरा बेबी को देखो, ये कैसा बच्चा है, ये तो भूत जैसा दिख रहा है। अरे बाप रे, ये तो भूत है। अरे डॉक्टर नीचे, ये तो भूत बच्चा है। अरे चलो चलो मुन्ना देखते हैं डॉक्टर नीचे क्यों डर गए हैं आखिरकार। अरे बाप रे, ये क्या है? अरे नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है।
ई, ई, ई।
अरे बाप रे, तो बहुत ही डरावनी है। चलो मैं जल्दी से यहाँ से जाती हूँ, मुझे अपनी जान प्यारी है, मुझे माफ कीजिए, मैं यहाँ से जा रही हूँ। चलो मैं अपनी जान बचाती हूँ।
अरे डॉक्टर जी रुक जाइए, कहाँ जा रही है? अरे यहाँ पर पिंकी को होश आ जाता है। क्या हुआ भाभी, कहाँ है मेरा बेबी, कहाँ है?
अरे पिंकी जी,
अरे मेरा बेबी, अरे आ! अरे बाप रे ये क्या है? अरे नहीं ऐसा नहीं हो सकता है, नहीं नहीं आ! और फिर तभी यहाँ पर पिंकी की आँख खुल जाती है। अरे अरे ये क्या मैं सपना देख रही थी क्या?
अरे हाँ, मैं तो सपना देख रही थी, यहाँ पर सब लोग सो रहे हैं।
हे ऊपर वाले, तेरा लाख लाख शुक्र है, ये तो सपना था,
मुझे लगा मेरा बेबी भूतिया पैदा हुआ है। अरे चलो अच्छा हूँ मैं सपना देख रही थी, चलो अब सो जाती हूँ। मैं भी ना
कैसे कैसे सपने देखने लगी हूँ, एक नंबर के बुद्धू हूँ मैं तो। दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।